हेलो, नमस्ते, साश्रीकाल अदाब, अस्सलम वालेकूं, मैं हूँ पारस कटारिया और आप देख रहे हैं कटारिया टीवी What's up, what's up, what's up, what's up, क्या हाल चाले मेरी यूट्यूब की फैमिली कैसे हैं आप सब लोग Right now मैं हूँ अपने ट्रक में और मेरा पीछे ट्रेलर में से समान ओफ लोड हो रहा है Actually मुझे वीडियो बनानी थी ये थोड़ा टाइम पहले बट मैं बना नहीं पाया, मुझे टाइम नहीं मिल रहा था कुछ मेरा काम भी बिजी चल रहा था और कुछ मेरा कंसल्टेंट जो वीजा कंसल्टेंट सी है काम मेरा उसमें मैं थोड़ा साब बीजी था तो अब समान उतार रहे थे मेरे पास टाइम था तो आइ थोड़ वाइनोट इूटिलाइज यो टाइम तो गिव यू सम इंफोमेशन सो यह जो वीडियो है वो है इमिग्रेशन ने जो स्टूडेंट यहां पर पढ़ रहे हैं या जो स्टूडेंट यहां पर आने वाले इंटरेंट से स्टूडेंट जब उनकी studies complete हो जती है उन्हें completion letter मिल जता है college से तो उन्हें work permit apply करना होता है जो पहले completion letter के बाद work permit apply करने के लिए जो time था वो 90 days का था 3 months का अब immigration ने rule अच्छा बना दिया है 14 February पे valentine का gift दिया है उस 90 days को उन्होंने 180 days कर दिया हांजी 180 days like 6 months after completion letter जब आपकी studies complete होगी completion letter आप के पास six months का time है six months बहुँ ज़्यादा होते हैं आप apply कर सकते हैं और process कैसे होता है जब आप इयरपोर्ट से यहां पर उतरते हैं जब आपको immigration study permit देता है study और मैं एक बात ताजो study permit extend भी हो जाता है अगर आप कहीं सोचो कि मेरी study तो धाई साल में खतम हो रही है मेरा study permit तो एक साल में खतम हो जाएगा अगर आप college के साथ enrolled हैं आपको enrollment letter मिलेगा college से उसके base पर आप study permit extend करा सकते हैं so anyways वह अलग से एक video बना दूँगा how to extend your study permit and जब आपकी studies complete हो गई उसके बाद आपने आपको जब completion letter मिलेगा college से transcripts मिलेगी सारा कुछ मिलेगा उसके base पर आप अपना work permit apply करेंगे जिसके आपको 180 days मिलते हैं six months six months बहुत ज़्यादा होते हैं और एक और चीज इन्होंने बहुत अच्छी करी है पहले 90 days का time था plus आपका study permit valid होना चाहिए था 180 days कर दिया है और उन्हों यह भी का है कि study permit valid हो या ना हो और इस चीज का मैं लिंक description में डाल दूँ है आप यह सब पढ़ सकते हैं description में में मेरी डिनीचे दियोगे description में पढ़ सकते हैं so that's a very good news valentine का gift मिला आप सब लोगों को जो international students यह आ पर है या जो आ रहे हैं तो यही थी एक छोटी सी वीडियो जो एक छोटा सा चेंज किया है इन्होंने मैंने सोचा आपके साथ जरूर शियर करूँ और अभी भी कोई आपको questions है तो नीचे दिये हुए comment section में comment करो मेरे instagram पे qataria 007 पर जरूर मुझे follow करो जो भी यहां पर मॉंट्रेल में ट्रॉणों में पर all over Canada में कहीं पर भी अगर किसी जो college change करना है या किसी को admission लेना इंडिया से तो they can contact me also मैं उनकी help कर सकता हूं college change करने में and thank you for watching this video keep watching keep supporting qataria tv stay healthy stay fit peace